तो एरे में से एक पार्ट आपको कट करना है तो उसके लिए एरे डॉट SLICE यूज कर सकते हैं। इसमें जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है वो बताता है स्टार्ट इंडेक्स, जहां से आपको शुरू करना है कट वाला पार्ट, और जो सेकंड आर्ग्यूमेंट है वो है एंड इंडेक्स, जो बताता है आपको कहाँ पे खत्म करना है, लेकिन ये पार्ट इंक्लूडेड नहीं है पोर्शन में। तो जो कट पार्ट आएगा SLICE किया हुआ वो इतना पार्ट होगा, तो वन से टू, लेकिन टू इंक्लूडेड नहीं है, तो एंड इंडेक्स नहीं इंक्लूड होता है। अब इसी चीज को आप आउटपुट देखोगे तो इस तरह की एरे कुछ आएगी। अब मैं अगर इसको वन से थ्री कर देता हूं तो वही चीज होगी, बस थ्री इंडेक्स एंड इंडेक्स हो जाएगी जो इंक्लूडेड नहीं है, और बी और सी ये वाली एरे आपके आउटपुट में आ जाएगी। अगर आप एक ही आर्ग्यूमेंट देते हो तो स्टार्टिंग इंडेक्स तो वही है, लेकिन एंड एकदम लास्ट ऑफ एरे तक चला जाएगा और पूरी एरे वहां तक कट हो जाएगी। एक चीज और ध्यान रखना कि ओरिजिनल एरे है वो मॉडिफाई हो ही नहीं रही है, आप कितनी बार भी उस पर SLICE कीजिए। SLICE मेथड से केवल आपको एक कॉपी मिल रही है कट किए हुए पार्ट की।